Hey guys, welcome back to my channel. दादोंग से मिलने के लिए लिंगलोंग की बहन आती है। पाउसन उन दोनों को देखकर कहता है कि हर बार मैं ही ऐसे सिचुएशन में क्यों फंस जाता हूँ, इस कहानी का राइटर मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहा है। वो इतना सोचकर बेहोश हो जाता है तो उसके अंटर पंटर उसे उठाकर ले जाते हैं। आगे लिंगलोंग की बहन कहती है कि मुझे हेलविजन के बारे में कुछ पता लगा है। हेलविजन को खरीदना बहुत ही ज़्यादा आसान है, वो हमारी कंपनी के स्टोर में तुम्हें मिल जाएगा। मुझे बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन पता है। दादोंग कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हारी बात पर यकीन कर लूँगा? तो लिंगलोंग की बहन कहती है कि देखो मैं तुम्हें सच बता रही हूँ। तो दादोंग कहता है कि मैं भी तुम्हें बता दूँ कि लिंगलोंग एक शेर है, माना कि वो बिल्लियों के बीच में पैदा हुआ है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि शेर भूल गया है कि वो कौन है। लिंगलोंग बचपन से तुम्हारे साथ रहा है तो उसे तुम लोगों से लगाव हो गया है, तो तुम्हें इतना उसे बुली नहीं करना चाहिए, क्योंकि जहाँ तक मैंने देखा है लिंगलोंग को अपनी बहन की, अपनी फैमिली की बहुत ही ज़्यादा परवाह है। यह सुनकर लिंगलोंग की बहन थोड़ा इमोशनल हो जाती है। दादोंग कहता है कि वादा करो कि आगे से तुम लिंगलोंग को बुली नहीं करोगी। तो वो कहती है कि ठीक है, मैं वादा करती हूँ। वांगचुन को हेलविजन के डीलर का नंबर मिला था तो वो दादोंग के पास आता है। दादोंग उसे कॉल करता है तो वो लड़का कहता है कि तुम्हें कितने चाहिए। आगे ये दोनों उस जगह पर पहुंच जाते हैं जहां इन्हें बुलाया गया था। वहां पर दो लड़कियां खड़ी थी। वैसे वो नंबर तो किसी लड़कियों के डीलर का था। दादोंग कहता है कि वांगचुन तुम कहाँ कहाँ से ऐसे नंबर लेकर आते हो, जल्दी से यहाँ से निकलो वरना हमारी इज्जत तो गई। अगले सीन में दादोंग जब अपने घर आता है तो उसकी माँ रो रही थी। तो दादोंग उसे पूछता है कि माँ तुम्हें क्या हुआ है? तो उसकी माँ कहती है कि तुम्हारे डैड वो आजकल काफ़ी ज़्यादा बदल गए हैं, वो आजकल सजने संवरने लगे हैं, ऊपर से उसने ऐसे दो अंडरवेयर भी खरीदे हैं, मुझे तो ऐसा लगता है कि उसका चक्कर कहीं चल रहा है। तो दादोंग कहता है कि माँ आप कुछ ज़्यादा ही सोच रही हैं, डैड ऐसे इंसान नहीं है, आप रोना बंद कर दीजिए। तो उसकी माँ कहती है कि अच्छा ठीक है, मैं ज़्यादा शक नहीं करती। थोड़ी देर के बाद वो उसे पूछती है कि वैसे तुम अपनी कंपनी में क्या काम करते हो, मुझे भी देखना है। यह सुनकर दादोंग के ऊपर तो कड़कती बिजली गिरती है। वो इस बात को टालने की ट्राई करता है पर उसकी माँ तो जिद पर अड़ी थी कि उसे उसकी कंपनी को देखना है। अगले दिन दादोंग आया था स्कूल। उसकी माँ का उसे कॉल आता है कि दादोंग तुम कहाँ पर हो, मैं तुम्हारा फेवरेट खाना लेकर तुम्हारी कंपनी में आ रही हूँ। यह सुनकर दादोंग के आसपास काला अंधेरा छा जाता है। वो अपने क्लास वालों से मदद मांगता है कि प्लीज़ मेरी मदद कर दो। ये सभी लोग भी रेडी हो जाते हैं। लिंगलोंग अपने डैड की कंपनी का एक ऑफिस यूज़ करने के लिए ले लेता है। गुजेन एक सिक्योरिटी गार्ड बना था। वहाँ पर दादोंग की माँ आती है तो दादोंग उसे ऊपर लेकर जाता है। वहाँ पर इन सभी लोगों ने सब कुछ रियलिस्टिक जैसा बनाकर रखा था। वहाँ पर पाउसान आता है। पाउसान कंपनी का डायरेक्टर बना था। वो बहुत सारी फाइल लेकर आता है और कहता है कि शाम से पहले ये सारा काम खत्म हो जाना चाहिए और हाँ, तुमने कोई भी गड़बड़ की तो मैं तुम्हें फायर कर दूंगा। दादोंग सोचता है कि ये पाउसान अपनी पोजीशन का कुछ ज़्यादा ही फ़ायदा उठा रहा है, तो वो उसके बट पर चिमटी काटता है, पर फिर भी पाउसान उसे डांटना नहीं छोड़ता। दादोंग उसे इशारे से कहता है कि एक बार मेरी माँ को जाने दो, फिर मैं तुम्हें देख लूँगा। थोड़ी देर के बाद वहाँ पर लिंगलोंग आता है। लिंगलोंग उस कंपनी का सीईओ बना था। वो सबको हाय हेलो, ठीक से काम करो ये बोलकर चला जाता है। थोड़ी देर के बाद वहाँ पर जिगे आता है। जिगे का स्वभाव तो पहले से ही क्यूट एंड प्यारा था, तो वो यहाँ पर भी अपना चाम फैलाना नहीं छोड़ता। वो दादोंग की माँ को कुछ ज़्यादा ही अच्छी तरीके से ट्रीट कर रहा था। जब वहाँ पर लेतिन आती है तो सारे लोग उसे देखने लगते हैं, क्योंकि लेतिन ने आज पहली बार लड़कियों के कपड़े पहने थे। जिस तरह से लेतिन को दादोंग देख रहा था तो दादोंग की माँ को लगता है कि शायद दादोंग इसे पसंद करता है, तो वो लेतिन को अपनी फ्यूचर बहू की तरह ट्रीट करने लगती है। दादोंग कहता है कि माँ आप जैसा समझ रही है ऐसा कुछ नहीं है। तो लेतिन कहती है कि हाँ ठीक कहा आंटी, हम दोनों का रिश्ता ऐसा नहीं है, हम तो सिर्फ क्लासमेट नहीं को वर्कर है। तो उसकी माँ कहती है कि तुम दादोंग को जानती नहीं हो, वो बचपन से ही थोड़ा शाय है। जब वो किंडरगार्टन में पढ़ता था तभी उसने किसी को प्रपोज कर दिया था। लेतिन कहती है कि क्या? तो दादोंग की माँ कहती है कि हाँ तुमने ठीक सुना। दादोंग को लगा कि उसके लंबे बाल है तो वो लड़की है, पर असल में तो वो लड़का था। ये सुनकर लेतिन तो हंसने लगती है। बेचारे दादोंग की यहाँ पर सबके सामने बेइज्जती हो जाती है। जिगे हमेशा ही गुजन के लिए लंच लाता था, तो इस बार का लंच कुछ ज़्यादा ही अजीब था। जिगे सोचता है कि कल रात डैड मुझसे पूछ रहे थे कि तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है कि नहीं, शायद ये उसी ने ही किया होगा। गुजन को लगता है कि ये शायद यान यान ने किया है, क्योंकि यान यान उसे पसंद करती है। वहाँ पर पाउसान अचानक से ही टपक जाता है एंड लंच का ऐसा हाल देखकर कहता है कि क्या तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो? रात में दादोंग ऐसे ही घूम रहा था। लेकिन को आज वांगचुन के साथ कॉन्सर्ट में जाना था, पर जब वो दादोंग को देखती है तो वो उसके पास आ जाती है। अब इन दोनों की नज़रें जाती है गेशुई पर। गेशुई आजकल स्कूल में थोड़ा खोया हुआ सा रह रहा था और काफ़ी परेशान भी लग रहा था। ये दोनों उसके पीछे जाते हैं। गेशुई एक रूम में आकर ड्रम बजा रहा था, तो ये दोनों दूर से उसे देख रहे थे। थोड़ी देर के बाद गेशुई उस रूम को लॉक करके वहाँ से चला जाता है एंड लाइट्स भी बंद कर देता है। ये दोनों कहते हैं कि अब हम क्या करें। लेकिन गलती से दादोंग की चेस्ट को टच कर लेती है। दादोंग कहता है कि तुम्हारे हाथ गलत जगह जा रहे हैं, तो लेतिन कहती है कि हमें यहाँ से जल्दी से निकलना होगा क्योंकि मुझे वांगचुन के साथ कॉन्सर्ट में जाना है। तो दादोंग उसे कहता है कि हम टनल के रास्ते से जा सकते हैं। वांगचुन यहाँ पर इंतज़ार कर रहा था। जैसे ही लेतिन आती है तो वो खुश हो जाता है, पर जब उसकी नज़रें दादोंग पर जाती है तो उसे ये देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। वो सोचता है कि आजकल ये लेतिन दादोंग के साथ कुछ ज़्यादा ही घूम फिर रही है। ये सीन यहीं पर ही कट होता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि लिंगलोंग और चूचू दोनों ही गेशुई से पूछते हैं कि आजकल तुम इतने परेशान क्यों रहने लगे हो। तो गेशुई कहता है कि मेरे मॉम डैड का डाइवोर्स हो गया है और मेरे जो नए डैड है वो मेरा स्कूल ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं। मुझे ड्रम बजाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है, पर वो जो नया स्कूल है उसमें तो सिर्फ क्लासिक म्यूज़िक ही बजाया जाता है। ये सुनकर पूरी क्लास गेशुई को एक फायरवेल पार्टी देना चाहती थी। यहाँ पर गेशुई अपना ड्रम बजा रहा था, सारी क्लास मौजूद थी। वहाँ पर उसकी माँ भी आ जाती है क्योंकि उसकी माँ को दादोंग ने बुलाया था। गेशुई की माँ भी गेशुई को इतनी पैशनेट तरीके से ड्रम बजाते हुए देख लेती है। जब परफॉर्मेंस ख़त्म होती है तो उसकी माँ उसके पास आकर कहती है कि उस नए स्कूल में तो सिर्फ क्लासिक म्यूज़िक ही बजता है, तो तुम चाहो तो यहाँ पर रह सकते हो, तुम्हारे नए डैड को मैं मना लूँगी। अगले दिन दादोंग जाता है चांगरेन की शॉप के पास। चांगरेन उसे कहता है कि पता नहीं आजकल मुझे हुआ क्या है, मैं चीज़ों को लेकर भूल जाता हूँ। अब देखो मैंने ये बुक्स, ये कैंडी कब मंगवाई मुझे खुद नहीं पता है। गुजेन जब स्कूल आता है तो एक लड़की उसके पास आकर उससे चिपकने लगती है क्योंकि वो उसे पसंद करती थी। गुजेन कहता है कि ये भी जिशी की ही तरह है। उस लड़की से बचने के लिए गुजेन चूचू की मदद लेता है एंड उसे लेकर वहाँ से चला जाता है। चूचू को ये देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। अगले दिन वो लड़की गेट के पास ही खड़ी थी तो उसे देखकर गुजेन छुप जाता है। अभी वो चूचू के साथ था। गुजेन उसे साइड में लेकर आता है और कहता है कि हमें इस दीवार को कूद कर अंदर जाना होगा। चूचू कहती है कि देखो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। वो डिसिप्लिन के बारे में लंबा चौड़ा भाषण दे देती है। तो गुजेन कहता है कि मेरे हाथ में कुछ चिपक गया है, तो वो कहती है कि ज़रा दिखाओ मुझे। जैसे ही वो उसका हाथ टच करती है तो गुजेन उसे खींच कर ऊपर ला देता है और इसी चक्कर में ये दोनों काफ़ी ज़्यादा क्लोज आ जाते हैं। सिचुएशन भी थोड़ी ऑकवर्ड सी हो गई थी। तो चूचू कहती है कि तुम बड़े धोखेबाज हो। वो इतना कहते ही वहाँ से चली जाती है। स्कूल से वापस जाने के टाइम पर गुजेन इधर उधर देख कर जा रहा था। जिगे उसके साथ था। जिगे जब किंग कॉन्ग को आता हुआ देखता है तो वो जानबूझकर अपना कॉलर बिगाड़ देता है। किंग कॉन्ग जिगे के पास आकर उसका कॉलर ठीक करने लगती है। ये देखकर जिगे को तो बड़ा मज़ा आ रहा था। गुजेन सोचता है कि ये लड़का तो सच में प्यार में है। किंग कॉन्ग सोचती है कि ये लड़का परफेक्ट है, क्लास में भी अच्छा कर रहा है, पर इसका जो कॉलर है वो हमेशा इतना मैसी क्यों होता है। गुजेन से जो लड़की चिपक रही थी उसका नाम शाओली था। शाओली चूचू के पास आकर कहती है कि पुरानी बातों को भूलकर हम एक नई शुरुआत करते हैं। मैं तुम्हें एक अच्छी जॉब सजेस्ट करती हूँ, उसमें पैसे भी बहुत सारे मिल रहे हैं। चूचू पैसों का सुनकर उसके साथ चली जाती है। शाओली उसे लेकर एक सुमसम जगह पर आती है। शाओली उसे कहती है कि मैं यहाँ पर तुम्हें चैलेंज करना चाहती हूँ क्योंकि मुझसे नहीं देखा जा रहा कि गुजेन के कोई इतना करीब आ सके।
चूचू कहती है कि मुझे तो पहले से ही पता था कि तुम झूठ बोल रही हो और मुझे चैलेंज करना चाहती हो। अब इन दोनों के बीच में फाइट होती उससे पहले ही ये वाला पार्ट होता है यहीं पर ही ख़त्म। पर हाँ, जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ उसे SCRIBE करते जाना। Thank you for watching.